Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र B.Ed entrance exam 2022 की तैयारी कर रहा है तो उनके लिए हम लेके आए हैं बेटा 2022 के एग्जाम के लिए, सॉरी 2022 के एग्जाम के लिए आपको पता है जीएस की क्लास है। और आप जीएस की क्लास में हम देखने वाले हैं 50 क्वेश्चन जो आपके पूछे जाते हैं। 50 में से आप 25 प्लस यदि करके आ जाते हैं तो बहुत अच्छा टारगेट रहेगा। टारगेट आपको इसी तरीके से रखना है कि 50 में से 25 हमें जीएस में करना है। और वहीं हमारी जो हिंदी रहेगी, हिंदी में जो हमें करना है वो हमें करना है बेटा 50 में से 40 क्वेश्चन प्लस। वहीं हमें करना है रीजनिंग में जो बात की जाए, रीजनिंग में 50 में से बेटा 40 प्लस। वही बात की जाए कला वर्ग से है या फिर साइंस वर्ग से है तो आपको 50 में से करना है केवल 25 प्लस, तो इसमें हो जाएंगे 130 प्लस। 130 का मतलब हो गया 260 नंबर, और 260 नंबर मतलब कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिल गया। तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को प्रेस कर देना है। बेटा इस तरीके से तैयारी करनी है और मैं आपको वही करा रहा हूं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में आएगा, बाकी मैं कुछ फालतू नहीं करा रहा हूं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, मैं इन इसमें 40 क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में दिए हैं। 40 क्वेश्चन में से आपको 20 प्लस करना है, मतलब कि 20 प्लस क्वेश्चन रहना चाहिए। बस यही कह रहा हूं कि 40 क्वेश्चन में से आपका 20 प्लस भी आ जाए तो आप बहुत अच्छे खोल रहे हैं। तो आप मतलब समान ज्ञान देखो, आपको पता है कि मेरा जीएस एक ऐसी चीज है जिसमें आप पूरे नंबर नहीं ला सकते कभी भी, ठीक है। यदि आपकी बहुत अच्छी तैयारी है, मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाएगा, पूरे नंबर तो कभी नहीं। हिंदी में, रीजनिंग में बिल्कुल आएंगे, मैथ में भी आएंगे, लेकिन इसमें नहीं आ सकते, ठीक है। तो मैं इसीलिए पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन कह रहा हूँ, ज्यादा बात नहीं करने वाला। इसको देखो, निम्नलिखित में से आपसे पूछा गया निम्न में से नृत्य का कौन सा प्रकार असम से संबंधित है? बताओ, जो असम का नृत्य आपसे पूछा गया, असम का नृत्य कौन सा होगा बताइए। नौटंकी किसका बेटा? नौटंकी तो उत्तर प्रदेश की है। कथकली की बात की जाए, गरबा की बात की जाए तो, लेकिन बिहू की बात की जाए, बिहू असम की बिहू बिल्कुल राइट होगा। और ये क्या है, जब फसल कटती है तब इसका ठीक है ये नृत्य किया जाता है, तो इसमें खुशी के लिए, तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बिल्कुल सी is right होगा, सी परम सत्तांश होगा जिसने सी दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन में बताने वाले हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा कमेंट सेक्शन में लोग बताएंगे। दूसरा क्वेश्चन है, मौर्य राजवंश की स्थापना मगध में, ठीक है, हुई थी, जो वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? देखिए आपको मगध का वर्तमान नाम बताना है, ठीक है। मगध को वर्तमान नाम से किस नाम से बोला जाता है बताओ? मगध को बिहार के नाम से बोला जाता है, जिसने भी दिया है बिल्कुल राइट है। मौर्य राजवंश की स्थापना मगध में हुई थी, मगध मतलब कि बिहार है, बिहार ही बोला जाता है, तो वर्तमान में इसको बिहार बोला जाता है, पहले इसको मगध बोलते थे। जितने भी ऑप्शन नंबर सी दिया है परम सत्ता आंसर, ध्यान रखना ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। इस क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे क्या रहने वाला है। तीसरे का, निम्नलिखित में से कौन सा अंग अप्रयुक्त या क्षतिग्रस्त बिंबाणु को हटाने में सक्षम है? बताइए, सभी लोग बताएंगे। ऐसा कौन सा अंग है हमारी बॉडी का जो क्षतिग्रस्त जो बिंबाणु होते हैं, क्षतिग्रस्त बिंबाणु प्लेटलेट्स को बोलते हैं, जिसकी प्लेटलेट्स की मृत्यु हो जाती है, उसको हटाने का काम करते हैं, वो कौन करता है? सभी लोग बताइए।
तिल्ली, बहुत ही बढ़िया, तिल्ली बोला जाता है, जिसने ऑप्शन नंबर दिया है सी परम सत्य आंसर होगा, सी इज राइट होगा। तिल्ली को हम प्लेहा भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं? प्लीहा भी बोला जाता है, प्लीहा भी बोला जाता है तिल्ली को। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया सी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इस क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे क्या रहने वाला है। यदि आपकी तैयारी है B.Ed entrance exam देने की तो सच बता रहा हूं आपको इस तरीके से तैयारी करनी पड़ेगी जैसे मैं आपको बता रहा हूं। यहां बोला गया है गुलाब सोना, जिसे हम रोज सोना बोलते हैं, रोज गोल्ड के नाम से जाना जाता है। गुलाब सोने को इंग्लिश में रोज गोल्ड बोलते हैं। मिश्र धातु में सोने के अलावा अन्य कौन सी धातु शामिल होती है? मतलब एक तो आपको पता है इसकी सोना होता है, दूसरा क्या होता है? तांबा होता है। दोनों को मिलाकर बनता है गुलाब सोना। ये क्या है? गहने बनाने का काम करता है। तो सोने के अलावा क्या होता है? तांबा इसमें उपस्थित होता है, मिलाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्य आंसर होगा। ये यूपी पुलिस 2018 में भी क्वेश्चन पूछा गया था, आपको पता होगा शायद, यदि आपने प्रैक्टिस सेट की लगाया होगा तो। मैंने प्रैक्टिस सेट लगाया इसलिए मैं बोल रहा हूं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? देखो यहां बोला है शक्ति की भौतिक मात्रा की बीमा क्या होती है? शक्ति, पावर, फोर्स, बताओ इसमें आपको शक्ति की बताना है, शक्ति की आपको बीमा क्या हो रहने वाली है बताओ। बीमीय सूत्र से बोलते हैं, जिसने भी दिया है M one L two T minus three, बिल्कुल राइट होगा, बिल्कुल राइट होने वाला है। ऑप्शन नंबर जिसने बी दिया है परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय निम्न में कहां स्थित है? बताइए। मदन मोहन मालवीय जो प्रौद्योगिकी जो विश्वविद्यालय है वो कहां पर स्थित है? आप सभी लोग बताएंगे कमेंट सेक्शन में एक बार मुझे बता दीजिए। आपका 20 प्लस टारगेट होना चाहिए, मैं आपको बोल रहा हूं 20 प्लस टारगेट होना चाहिए। तो जिसने भी दिया है गोरखपुर बिल्कुल राइट होगा, गोरखपुर ए ऑप्शन सभी का राइट होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आप आंसर देंगे सभी लोग। उत्तर प्रदेश लोकसभा में सीटें कितनी है बेटा? कितनी सीटें हैं आपको बताना है। उत्तर प्रदेश लोकसभा में सीटों का योगदान करना, ठीक है, योगदान करता है कितना? तो 80, जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट होगा, 80 सीटों का योगदान करता है, बिल्कुल राइट है उत्तर प्रदेश जिसमें बिल्कुल ठीक है। और बात की जाए इसमें 31 क्या है सदस्य चुने जाते हैं। और राज्यसभा में बात की जाए, राज्यसभा में उत्तर प्रदेश में 31 सीटों पर सदस्य चुने जाते हैं। ऑप्शन नंबर जिसने दिया है बिल्कुल सी इज राइट होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, यहां बोला गया है जो माघ मेला है वो किस दिन शुरू होता है, आपको बताना है। माघ का मेला जो होता है वो किस दिन शुरू होता है, आप सब लोग बताएंगे। इसका आपको पता है तेरह, चौदह और पंद्रह, चौदह पंद्रह जनवरी को होता है, आपको पता है जिस दिन खिचड़ी बनती है। खिचड़ी का मतलब होता है जिस दिन मकर संक्रांति होती है। तो मकर मकर संक्रांति वाले दिन क्या होता है, माघ मेला होता है। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ए परम सत्य आंसर होगा, ए ऑप्शन राइट होगा। शायद खिचड़ी बनती है ना, ऐसा कुछ होता है, मुझे पता है। इस क्वेश्चन का नवे क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट सेक्शन में देंगे, बताइए क्या रहने वाला है। यहां बोला गया है संत कबीर, संत जो है कवि कह सकते हैं, कवि संत कबीर हैं, उनका जन्म और पालन पोषण किस शहर में हुआ था? देखो जन्म और पालन पोषण मतलब कबीरदास का जन्म कहाँ हुआ था ये हमसे पूछा है, ये आपको बताना है। रुनकता में हुआ था शायद, ये ऐसे होता ना, हाँ। तो कबीरदास का जो जन्म हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो बनारस में हुआ था, ठीक है, बनारस के किसी शहर में हुआ था, बनारस में ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। और कब हुआ था कभी पूछ ले तो तेरह सौ अट्ठानवे में हुआ था इनका जन्म, तेरह सौ अट्ठानवे में, ठीक है, तेरह सौ अट्ठानवे में हुआ था, इस बात को याद रखेंगे।
सही है बेटा। इसकी साखी सबद रमैनी इनकी और इनकी रचनाएं थी, साखी सबद रमैनी बीजक इनकी रचनाएं थी, आपको सभी को पता होगा। और इनके गुरु की कभी आ जाए तो रामानंद इनके गुरु थे, क्योंकि ये राम की भक्ति करते थे तो रामानंद से आप याद कर सकते हैं, इनके जो गुरु थे वो रामानंद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पूछा गया, इस क्वेश्चन का आंसर सभी कमेंट सेक्शन में देंगे। दसवां क्वेश्चन आपको बताना है क्या रहने वाला है, दसवां क्वेश्चन क्या रहने वाला है सब लोग बताएंगे। <clears throat> दसवां क्वेश्चन क्या रहने वाला है सभी लोग बताएंगे। यहाँ बोला गया है लखनऊ संगीत घराने की नींव जो उस्ताद द्वारा रखी गई थी, तो किस उस्ताद के द्वारा लखनऊ संगीत घराने की नींव रखी गई थी आपको बताना है। तो वो रखी गई थी बेटा, जिसका भी ऑप्शन नंबर आएगा यहाँ, बिल्कुल सभी लोग बताइए, बिल्कुल एक बार कमेंट बिल्कुल थोड़ा सा सोचिए क्या रहेगा। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे, बच्चू खाने रखी थी, जिसने भी ऑप्शन नंबर बी दिया है बिल्कुल राइट होगा। लखनऊ संगीत घराने की बच्चू खाने रखी थी, इस बात को याद रख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को देखिए, मैं आपको केवल क्वेश्चनों को रटा रहा हूं जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, आप बस प्रैक्टिस साइड लगाएंगे, ये जरूरी है। यहाँ बोला गया उत्तर प्रदेश पुलिस के आधिकारिक ध्वज में दो रंग, एक तो लाल होता है, दूसरा कौन सा होता है? दूसरा आपको देखा होगा लाल बत्ती आपको जलती है लाल बत्ती की गाड़ी, तो उसमें क्या आता है, एक नीला कलर होता है। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? अमीर खुसरो द्वारा रचित कविता, अमीर खुसरो ने क्या एक कविता रची थी, उसका नाम था छाप तिलक सब छिन्नी। शब्द आ, किस भाषा में थी आपको बताना है। ये रचना किस आ, किस भाषा में ये कविता थी, ये किस भाषा में थी, हमसे भाषा पूछा गया है। छाप तिलक सब छिन्नी, हाँ ये बिल्कुल ठीक है, जिसने भी दिया है बी ऑप्शन, वो सब जिसने भी दिया है सी बिल्कुल राइट होगा। ब्रज भाषा में थी, अमीर खुसरो द्वारा के ये ब्रज भाषा में लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर हम सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इस क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। छठे सॉरी तेरहवें क्वेश्चन का आंसर क्या है? जीएसटी तो आप जानते हैं, जीएसटी निम्न में से किस कर या फिर राज्य कर को शामिल किया गया था? तो देखो राज्य कर को शामिल किया गया था, मतलब किस कर को शामिल किया गया था जीएसटी के अंदर राज्य कर के लिए? आप संपत्ति कर के लिए राजकर कह सकते हैं, नहीं, संपत्ति कर राजकर नहीं, आयकर होता है या फिर स्टाफ कर होता है या चुंगी कर होता है। बिल्कुल राइट है, जिसने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है चुंगी कर, चुंगी कर को राज्य कर के अंदर रखा गया है जीएसटी में, ऑप्शन नंबर जिसने दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसमें बोला गया है विश्व स्वास्थ्य दिवस किस दिन मनाया जाता है? बताइए विश्व स्वास्थ्य दिवस किस दिन मनाया जाता है? विश्व स्वास्थ्य दिवस देखो आपको बताए, आपको बताएं विश्व स्वास्थ्य संगठन जिसे हम डब्ल्यू एच ओ बोलते हैं, इसकी स्थापना सात अप्रैल सात अप्रैल 1948 में की गई थी और इसी दिन जो 7 अप्रैल वाले दिन ही विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। 7 अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठानवे में स्थापना की गई थी। इस तरीके को इसी दिन आपको मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? नियॉन लैंप का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? बताइए नियॉन लैंप का आविष्कार किसने किया? सभी लोग कमेंट सेक्शन में एक बार बताएंगे क्या रहने वाला है। नियॉन लैंप का आविष्कार किसने किया था?
सभी लोग इस कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे। जॉर्जेस कह सकते हैं जॉर्जेस क्लाउड ने की थी, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? ब्यूनस आयरस किस देश की राजधानी है? सभी लोग बताएंगे। बिल्कुल ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे क्या रहेगा इसका। सोलहवें क्वेश्चन का आंसर एक बार देखेंगे, कोशिश करेंगे, बिल्कुल राइट होगा। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया सी, अर्जेंटीना की राजधानी है, ठीक है, ब्यूनस। ऑप्शन नंबर जिसने दिया है सी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, कह रहा है किसे राष्ट्रीय बोला गया है, किसको राष्ट्रीय उद्यान में सबसे अधिक एक सींग वाला गेंडा पाए जाते हैं? तो एक सींग वाला जो गेंडा पाया जाता है वो कौन से राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है? तो आपको पता है वो है काजीरंगा, जो असम में है। कहाँ है बेटा? असम में। असम दिसपुर की राजधानी, बिल्कुल ठीक है, असम की राजधानी दिसपुर है, वो वहां है काजीरंगा। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी बिल्कुल राइट होगा, जिसमें एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है, बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है उत्तर प्रदेश, बिल्कुल ठीक है। इस क्वेश्चन के देखेंगे इसका क्या रहने वाला है, हम्म, असम राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इम्फाल किस भारतीय राज्य की राजधानी है? इम्फाल किस भारतीय राज्य की राजधानी है? सब लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे इम्फाल किस भारतीय राज्य की राजधानी है। बिल्कुल ठीक है, बहुत ही बढ़िया बेटा। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया इम्फाल मणिपुर। देखो इम्फाल मतलब फाल, फाल मतलब फन, सांप का जो फन होता है, जो नांग होता है, नांग मान लो ये नांग है, अब इस नांग का जो फन है आपको बताइए, फन दिख रहा है आपको, इस नांग में फन में क्या होती है, मणि होती है। अब देखो नांग का क्या होता है, मणि होती है, जब मणि तो मणिपुर। इस प्रकार इम्फाल फल, फल में क्या होती है, मणि होती है। इस तरीके से आप याद रखें इम्फाल, ठीक है, किस भारतीय राज्य की राजधानी, तो आपको जो राज्य है मणिपुर, मणिपुर राज्य की राजधानी इम्फाल है। ऑप्शन नंबर एक ही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, उन्नीसवें क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन में बता दीजिए मुझे। यहां रहने वाला है कि भारत में निम्नलिखित से कौन सा शहर कर्क रेखा से बहुत दूर है? आपको बताया कि रांची, अगरतला, गांधीनगर, गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, ठीक है। तो गुजरात, अगरतला कौन सा है? आपको पता है जो कर्क रेखा है वो भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। एक होता है मिजोरम, मिजोरम एक होता है त्रिपुरा, त्रिपुरा की राजधानी अगरतला होती है। गुजरात की राजधानी गांधीनगर होती है। रांची, रांची किसकी राजधानी होती है? रांची किसकी राजधानी होती है? झारखंड की। रांची झारखंड की राजधानी है, ठीक है। तो झारखंड, देखो आपको बता दूं आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कौन कौन से होते हैं? पहला होता है मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, ठीक है, पश्चिम बंगाल की कोलकाता होती है, झारखंड की रांची होती है, और छत्तीसगढ़ रायपुर होती है, और मध्य प्रदेश की भोपाल, ठीक है, मध्य में सब पालते हैं, भोपाल हो जाएगा। और इसी प्रकार से राजस्थान की और गुजरात, इन र-, इन आठ राज्यों से होकर गुजरता है। आपको इसका याद रखना है, आठ राज्यों से होकर गुजरती है। तो त्रिपुरा याद रखिए, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात, आठ राज्यों से होकर गुजरती है, इस बात को याद रखना है। लेकिन भुवनेश्वर जो राजधानी है वो है उड़ीसा की, उड़ीसा से होकर गुजरती नहीं है। तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्य आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का 20वें क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे क्या रहने वाला है। देखो बोला गया हॉर्नबिल महोत्सव निम्न में से किस राज्य में मनाया जाता है? जो हॉर्नबिल महोत्सव होता है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है बताइए? ये नागालैंड में मनाया जाता है, बिल्कुल सही है। जिसने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है नागालैंड, बिल्कुल राइट होगा। नागालैंड वाले सभी राइट होंगे, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारत का संविधान भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति का अधिकार को देता है। मतलब आपको बताया है जो महान्यायवादी होता है एटॉर्नी जनरल बोलते हैं, जिसको छिहत्तर आर्टिकल छिहत्तर के आर्टिकल छिहत्तर के थ्रू इसको नियुक्ति की जाती है, आर्टिकल छिहत्तर के थ्रू। और ये कौन करता है? ये राष्ट्रपति करता है। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बिल बिल्कुल राइट है, बी इज राइट होगा। बी राष्ट्रपति द्वारा महान्यायवादी की नियुक्ति की जाती है, जिसे अटॉर्नी जनरल बोला जाता है, और इसे आर्टिकल 76 के अंदर रखा गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाँ बिल्कुल, ये भारत का सबसे बड़ा वकील होता है, इस तरीके से कह सकते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, जो भारत के मतलब सरकार के तरफ से कोई लड़ता है तो सरकार के यही देखभाली करता है, ये सबसे बड़ा वकील कहलाता है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहना है? भारत का बोला गया है भारत का मूल रूप संविधान किसके द्वारा हाथ से लिखा गया था? मूल रूप जो संविधान लिखा गया था भारत का, वो किसके हाथों द्वारा लिखा गया था, आपको बताना है। तो याद रखना मूल जो रूप संविधान लिखेगा वो केवल नारायण जी लिखेंगे। नारायण, इस बात को याद रखना, नारायण तो प्रेम बिहारी नारायण द्वारा लिखा गया। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने इस तरीके से ट्रिक से थोड़ा याद करिएगा, आपको सब कुछ याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी सामान्य वस्तु की मांग की वृद्धि, सॉरी किसी वस्तु में यदि मांग में वृद्धि हो रही है तो उपभोक्ता की आय में क्या होगी? वृद्धि हो जाएगी। यदि कोई मांग है, अब देखो मान लो ये सेट लेके आया और ये मांग इसकी बहुत ज्यादा कि भाई इसी सेट को चाहिए, इसी सेट को चाहिए, तो उपभोक्ता जो है उसकी में क्या हो जाएगी? उसकी आय में वृद्धि हो जाएगी। उसकी आय में क्या हो जाएगी बेटा? वृद्धि हो जाएगी। दुगनी हो जाएगी ये नहीं कह सकते, लेकिन वृद्धि जरूर होगी, जितनी मांग होगी उतनी वृद्धि होगी। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है जंगल, आप जानते हैं जंगल वन वगैरह जो होता है वन, तो भारत संविधान की सातवीं अनुसूची के में दी गई सूची में सूचीबद्ध है, मतलब कि राज्य सूची में है, समृद्धि सूची में, आपको जब वन और जंगल देखो आपको पता है वन या फिर जंगल को कह सकते हैं, ये समृद्धि सूची के अंदर रखा जाता है। क्यों? क्योंकि समृद्धि सूची को आपको पता होगा ये समृद्धि सूची पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों कानून बना सकती है। तो जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है, डी इज राइट होगा बेटा, डी जिसने भी दिया है परम सत्ता आंसर होगा, डी वाले सभी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला देखिए। यहां बोला गया है कि यहां पच्चीसवें क्वेश्चन की देखेंगे, पच्चीसवां क्वेश्चन बोला है कि भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार में कहा गया है कि किसी कि सभी लोगों को देश का कानून बराबर सुरक्षा प्रदान करता है। मतलब कि सभी लोगों को जो देश का कानून है वो सभी को क्या है, सुरक्षा प्रदान करता है बराबर। तो ये कौन से आर्टिकल, मौलिक अधिकार हमारा कौन सा है? तो आपको बताया सवाल, जब सभी लोगों को समान मौलिक अधिकार समान सुरक्षा दे रहा है तो समानता का अधिकार होगा, और वो होता है चौदह से लेकर अठारह आर्टिकल, आर्टिकल चौदह से लेकर अठारह तक है वो समानता का अधिकार है। तो जिसने भी दिया है शोषण विरुद्ध का अधिकार आपको बताया तेईस से चौबीस तक होता है शोषण विरुद्ध का अधिकार, जिसमें किसी बच्चे को आप नाबालिग बच्चे से काम कराते हैं तो या पढ़ने नहीं भेजते तो ठीक है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार आप जानते हैं, स्वतंत्रता का अधिकार आप देख रहे हैं, फ्रीडम, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं।
यहां बोला गया छब्बीसवां क्वेश्चन आपको बताना है, डॉट डॉट को उसकी शेष जिंदगी के लिए औरंगजेब ने कैद कर दिया। तो किसके लिए जो औरंगजेब ने कैद कर लिया था आपको बताना है, शेष जिंदगी के लिए। तो उसके पिता थे शाहजहां, ये आपको बताया शाहजहां थे। शाहजहां किसके पिता थे? औरंगजेब के पिता थे। औरंगजेब ने जजिया कर लगाया था हिंदुओं पर, आपको पता है। और साथ ही साथ बात करो, शाहजहां औरंगजेब के पिता थे, उन्होंने क्या कर दिया, अपने पिता को बंदी बनाकर लिया था। और शेष जिंदगी जब तक वो मरे नहीं थे, अठारह सौ छियासठ तक मरे थे, अठारह सौ छियासठ, ठीक है, अठारह सौ छियासठ ही होगी शायद, <clears throat> एक मिनट रखते हैं, देख लेते हैं, हाँ सोलह सौ छियासठ होले, सोलह सौ छियासठ, सोलह सौ छियासठ में शाहजहां की मृत्यु हो गई थी। जब उनको तभी जब मृत्यु हो गई तभी उनको कारावास से बाहर निकाला था, बंदी बना लिया था। ऑप्शन नंबर अपने पिता को उन्हें औरंगजेब ने, शाहजहां को। ऑप्शन नंबर जिसने दिया है बी परम सत्ता आंसर होगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन बोला गया है, देखो बोला गया है अंतर्वेदी अग्निशैल का उदाहरण क्या है। यहाँ चार ऑप्शन है, इसमें अंतर जो अंतर्वेदी अग्नि शैल होती है उसका उदाहरण आपको बताना है। बिल्कुल ठीक है, सैल नहीं होगी बेटा, सैल नहीं होगी, बिल्कुल राइट। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है डी बिल्कुल राइट होगा। ग्रेनाइट जो होता है, ग्रेनाइट जिसे बोलते हैं, ग्रेनाइट अंतर्वेदी अग्नि शैल होता है, इसका उदाहरण है option number D. Next question को चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित हिमा बोला गया, निम्न हिमाचल और किसके बीच में स्थित लंबवत घाटी को दून के नाम से जाना जाता है। बताओ कौन सी घाटी जिसे दून के नाम से जाना जाता है? हिमाचल को तो जानते हैं, और साथ ही साथ है क्या होता है, शिवालिक। हिमाचल और शिवालिक, ठीक है, हिमाचल और शिवालिक के बीच का जो स्थान है लंबवत घाटी है, उसको दून के नाम से जाना जाता है। जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर सी परम सत्ता आंसर होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। उनतीसवां क्वेश्चन बोला है बहुकोशिकीय जीव के द्वारा वृद्धि करते हैं। जो बहुकोशिकीय जीव होते हैं वो किसके द्वारा वृद्धि करते हैं? बहुकोशिकीय जीव किसके द्वारा वृद्धि करते हैं आपको बता रहा है। बहुकोशिकीय जीव जो होते हैं वो कोशिका विभाजन के द्वारा वृद्धि करते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, यहां बोला गया है पुष्प में नर लैंगिक अंग कौन सा होता है। जो पुष्प जानते हैं, पुष्प जो होता है उसमें नर, नर जो लैंगिक कह सकते हैं, नर एक लैंगिक, इस तरीके से मान लीजिए ये पुष्प है, ठीक है, ये मैंने गुलाब बना दिया, थोड़ा सा देख लो थोड़ा सा, तो इसमें जो नर लैंगिक अंग होता है वो होता है पुंकेसर। बिल्कुल ठीक है, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है संपर्क बल को किस बल के बल भी कहा जाता है, मतलब कौन से बल के नाम से भी जाना जाता है। संपर्क बल को दूसरा बल क्या बोलते हैं? संपर्क बल को किस बल भी कहा जाता है, मतलब कौन सा बल भी कहा जाता है, एक और बल कहा जाता है संपर्क बल को। संपर्क बल को बोला जाता है बेटा हम्म पेशीय बल भी बोलते हैं। संपर्क बल को पेशीय बल के नाम से भी जानते हैं। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। संपर्क बल को पेशीय बल के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर जिसने डी दिया है बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन बत्तीसवें क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में देंगे।
यहां बोला गया है एब्सोल्यूट डॉट डॉट में इंटरनेट का फाइल का संपूर्ण पता करता है। तो देखो एब्सोल्यूट डॉट डॉट में इंटरनेट पर फाइल का संपूर्ण पता होता है, आपको बताया तो वो होता है बेटा, वो होता है यूआरएल। यूआरएल आप जानते हैं, यूआरएल किसी को कॉपी कर लेते हैं तो यूआरएल के द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, इस क्वेश्चन को देखिए, तैंतीसवां क्वेश्चन आप सभी लोग बताएंगे कि वह परिवर्तन जिसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता है वो कहलाता है। देखो वह परिवर्तन जिसमें कोई नया पदार्थ नहीं बनता है वो कहलाता है, जिसमें कोई नया पदार्थ, देखो कोई भी है, मान लीजिए वह परिवर्तन जिसमें कोई भी नया पदार्थ नहीं बनेगा उसे भौतिक परिवर्तन के नाम से जाना जाता है, उसे भौतिक परिवर्तन बोलते हैं। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ए बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को देखिए, यहां बोला गया है धातु का वह गुण जिसमें उन्हें खींचकर तारों में परिवर्तन किया जा सकता है उसे कहलाते हैं। बताइए, कह रहा है धातु का वह गुण जिसमें उन्हें खींचकर तारों में परिवर्तन किया जा सकता है वो कहलाता है। खींचकर तारों, तार बना सकते हैं, तारों में परिवर्तन किया जा सकता है, वो क्या कहलाता है? वो तन्यता कहलाता है। मतलब कोई धातु है, उसको, ये धातु है, इसको खींचकर तार बना दिया तो ये क्या कहलाता है? आपको बताना ये क्या कहलाता है। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को देखिए, डॉट डॉट की दी गई अवधि समष्टि में होने वाली मौतों की संख्या कितनी है? बताइए, मौतों की संख्या को हम क्या कहते हैं? मौतों की संख्या को मृत्यु दर, मृत्यु दर बोलते हैं बेटा, मौतों की संख्या को मृत्यु दर कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। दी गई अवधि, कोई अवधि दी गई है कितने साल में समिष्ट में होने वाली मौतों की संख्या क्या कहलाती है? मृत्यु दर कहलाती है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, छत्तीसवां क्वेश्चन का आंसर सब लोग कमेंट सेक्शन में देंगे। यहां कह रहा है संचारित प्राणी को, प्राणी की खोज किसने की थी? जो संचारित प्राणी थी उसकी खोज किसने की थी? सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। संचारित प्राणी की खोज किसने की थी? सभी लोग कमेंट सेक्शन में एक बार बता दो बेटा। छत्तीस का आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल राइट है ऑप्शन नंबर छत्तीस का बी is right होगा। बहुत ही बढ़िया। बिलियन किसने दिया है? विलियम हार्वे, बिल्कुल राइट होगा, विलियम हार्वे ने किया तो ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, किस शहर में, कह रहा है किस शहर में वर्ष 2022 के, ठीक है, कॉमनवेल्थ कॉमनवेल्थ खेल आयोजित किए जाएंगे? तो 2022 के जो किए गए हैं अभी हाल ही में या किए जाएंगे, ठीक है, जो कॉमनवेल्थ खेल आयोजित किए जाएंगे 2022 में, वो कहां किए जाएंगे आपको बताना है। बताइए किस शहर में किए जाएंगे, भारत के किस शहर में किए जाएंगे? तो सभी लोग बताएंगे। बर्मी, बहुत ही बढ़िया, वर्मी में किए जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। सैंतीस का बी is right होगा, सैंतीस का। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यहां बोला गया अड़तीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? बुलंद दरवाजा कहां स्थित है बेटा? बुलंद दरवाजा कहां है? सभी लोग बताएंगे बुलंद दरवाजा कहां स्थित है?
बिल्कुल राइट, जिसने भी दिया है बेटा बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश में है। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी बिल्कुल राइट होगा, उत्तर प्रदेश हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, यहां बोला गया है सरकारी कर्मचारियों द्वारा प्रदान की गई सेवा सहित किसी भी क्षेत्र में विशिष्ट सेवा के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार दिया जा सकता है या दिया जाता है? ठीक है, तो कौन सा पुरस्कार दिया जाता है सेवा के क्षेत्र में सरकारी कर्मचारियों को? तो आप सभी को पता होगा वो किया जाता है। देखो अर्जुन पुरस्कार खेल के क्षेत्र में, दादा साहेब पुरस्कार आपको पता है प्रशिक्षण के खेल में, अशोक चक्र आप जानते हैं किसको दिया जाता है, और इसमें देखो इनको सरकारी कर्मचारियों के लिए दिया जाता है पद्मश्री। पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है डी बिल्कुल राइट होगा, डी इज राइट है बेटा, डी। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चालीसवां क्वेश्चन आपको बताना है, कह रहा है ने, कह रहा है ने, देखो नेपाल भारत के अलावा किस अन्य देश से अपनी सीमा साझा करता है? तो आपको पता है नेपाल केवल दो देशों के साथ में अपनी सीमा साझा करता है, एक तो है भारत और दूसरा है चीन, दूसरा है बेटा चीन। ये दो देश है, केवल इन दो देशों के बीच, इन दो देशों से अपना सीमा साझा करता है। तो जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट होगा। भारत से तो करता करता है, साथ ही साथ वो चीन से भी करता है। तो जिसने भी दिया ऑप्शन नंबर ए परम सत्य आंसर होगा। तो ये थे 40 क्वेश्चन जो मैंने आपको कराए। यदि 40 क्वेश्चन में से आपने 20 क्वेश्चन प्लस दिए हैं तो आपका टारगेट बहुत अच्छा है, आप B.Ed entrance exam में गवर्नमेंट सीट पक्की लेंगे। मैं आपसे कह सकता हूं ये दावे के साथ कि आपको गवर्नमेंट सीट मिलेगी। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।